आज की वीडियो में हम विज्ञान भारती कक्षा सात का चैप्टर नंबर टू देखेंगे, इकाई टू, रेशों से वस्त्र तक। वस्त्र की सबसे छोटी इकाई तंतु कहलाती है। तंतु के प्रकार नीचे दिए गए बॉक्स में दर्शाइए। देखिए, रेशों और तंतु। रेशे तंतु यानी कि दो तरह के होते हैं, एक प्राकृतिक रेशे और एक संश्लेषित रेशे, जो प्रकृति से प्राप्त हैं और जो बनाए जाते हैं, केमिकली तैयार किए जाते हैं। प्राकृतिक रेशे क्या हैं? दो तरह के होते हैं, जांतव रेशे जिन्हें जंतु रेशे भी कहते हैं, और एक होता है पादप रेशे। ज पादप रेशे जो पौधों से बनते हैं और जांतव रेशे जो जंतुओं से प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंतु और पादप रेशों के उदाहरण लिखिए। देखिए, जंतुओं से प्राप्त रेशे, रेशम, याक, याक से जो ऊन मिलती है, अंगोरा से ऊन मिलती है और लामा से ऊन मिलती है, लामा बकरी से। नेक्स्ट है पादपों से प्राप्त रेशे, पौधों से कौन से रेशे प्राप्त होते हैं? तो कपास, पटसन, जूट और आपका नारियल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए चित्रों में दर्शाई गई वस्तु का नाम बॉक्स में तथा प्रक्रिया का नाम तीर के अंदर लिखिए। देखिए, यहाँ पर चित्र देख रहे हैं हम, ये धागे लिखे हैं, धागे हैं कुछ जिन्हें हम तंतु कहते हैं। फिर यहाँ पर क्या हो रहा है, कताई, उसके बाद क्या होती है इसकी बुनाई, और बुनाई के बाद क्या बनता है, स्वेटर। ये प्रोसेस किसका हो रहा है, पूरा धागे का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उचित मिलान करिए। यहाँ पर आप देख रहे हैं कपास दिख रहा है जहाँ रुई निकली हुई है, तो इसको हम किससे मिलाएंगे, सूती वस्त्र से। यहाँ भेड़ देख पा रहे हैं आप, क्या मिलता है भेड़ से, ऊन। ये पटसन के पौधे हैं, जूट। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं रेशम का कीट है और इससे क्या प्राप्त होता है हमें, रेशम। नेक्स्ट देखिए, निम्न प्रश्नों के उत्तर शब्द को बॉक्स में उचित क्रम में भरिए। नंबर वन है, ए क्या दे रखा है, देखिए, जंतुओं से प्राप्त रेशों की गंदगी और चिकनाई को हटाना, यह अभिमार्जन कहलाता है। जंतु रेशों की छटाई से जुड़े मजदूरों को ज़्यादातर क्या रोग हो जाता है, सॉर्ट्स रोग हो जाता है। और जंतुओं से धागा निर्माण की जो प्रक्रिया होती है वो कताई कहलाती है। नेक्स्ट है, रेशम कीट पालन क्या कहलाता है, सेरीकल्चर। और यहाँ जो ये बॉक्स है इसमें भी हमें यही सारी चीज़ें भरनी है। अ से अभिमार्जन, क से शुरू हो रहा है कताई, सेरीकल्चर और सॉर्ट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स है, कहानी के रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। ये आप देख रहे हैं ना, ये किसके बारे में है, ये रेशम कीट के बारे में। रेशम कीट है यहाँ पर, यहाँ पर पत्तियों पर ये अंडे देते हैं, अंडे से फिर कैटरपिलर बनते हैं, कैटरपिलर से कोकून बनता है और कोकून से फिर से <clears throat> रेशम का कीट बनता है। देख लेते हैं स्टोरी को। राजू के बगीचे में शहतूत के कई पेड़ लगे हैं। इन पेड़ों पर एक कीट रहता है जो तितली जैसा दिखता है, उसका नाम है रेशम कीट। कीट शहतूत की पत्तियों पर अनेक अंडे देते हैं जो पत्तियों की निचली सतह पर चिपके हुए पाए जाते हैं। कुछ समय बाद इन अंडों से लार्वा बनता है, जिसे कैटरपिलर भी कहते हैं। कैटरपिलर शहतूत की पत्तियों को खाता है और अपनी लार ग्रंथि से प्रोटीन युक्त चिपचिपा पदार्थ अपने चारों ओर लपेटकर एक ढोलक जैसी संरचना बना लेता है और उसे कोकून कहते हैं। इससे ही रेशम का धागा प्राप्त होता है। रेशम का धागा ना निकालने पर कुछ समय बाद इस संरचना को गलाकर वयस्क कीट बाहर निकल जाता है और इस प्रकार कीट का जीवन चक्र चलता है। यहाँ पर है रेशम कीट का जीवन चक्र बनाकर रंग भरिए, ठीक है। तो ये आपकी बुक में भी दे रखे हैं, विज्ञान की बुक में भी दे रखे हैं। यहाँ पर हमने ये रेशम कीट का जीवन चक्र बनाया है। यहाँ रेशम कीट है, पत्तियों पर अंडे दे रहा है, अंडे से फिर कैटरपिलर यानी कि लार्वा निकल रहा है और फिर ये कोकून बना रहा है। आप इसमें कलर भी भरें। नेक्स्ट है भेड़ के बाल से ऊन प्राप्त करने के निश्चित क्रम को बॉक्स में लिखिए। देखिए भेड़ के बालों की कटाई, सबसे पहले कटाई करते हैं, फिर अभिमार्जन, फिर छटाई, फिर कताई व रंगाई और फिर ऊनी धागे बनना। ये पूरा प्रोसेस है। नेक्स्ट है निम्न चित्र को स्पष्ट करने वाले तीन वाक्य लिखिए। यहाँ हमें तीन चित्र दे रखे हैं और यहाँ पर कोई भी तीन तीन वाक्य लिखने हैं। तो सबसे पहला चित्र आप देख पा रहे हैं, ये है आपका कैटरपिलर का। नंबर एक, ये चित्र रेशम के कीट, नंबर वन, ये चित्र रेशम के कीट के लार्वा का है, इसे कैटरपिलर या इल्ली भी कहते हैं। सेकेंड पॉइंट हम लिख सकते हैं, रेशम कीट के लार्वा में एक विशेष प्रकार की ग्रंथि होती है जिसे रेशम ग्रंथि कहते हैं। थर्ड वन, रेशम ग्रंथि से स्रावित लसदार पदार्थ को अपने चारों ओर लपेटता और ये कोकून में परिवर्तित हो जाता है। नेक्स्ट चित्र में आप देख रहे हैं क्या है, ये भेड़ है, ये भेड़ का चित्र है। दूसरा पॉइंट आप लिख सकते हैं कि भेड़ की त्वचा के बाल से हमें मुलायम घने रेशे प्राप्त होते हैं जिन्हें ऊन कहा जाता है। नेक्स्ट है भेड़ के रेशों की गुणवत्ता से ही ऊन की गुणवत्ता निर्धारित होती है। नेक्स्ट आप यहाँ पर कोकून को देख रहे हैं, ये चित्र रेशम कीट के कोकून का है। कोकून के भीतर प्यूपा बंद होता है। अंत में रेशम कीट कोकून के रेशों को काटते हुए बाहर निकल आते हैं और नया जीवन चक्र प्रारंभ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका क्वेश्चन नंबर टेन, नीचे दी गई सामग्रियों को प्राप्त करने वाले भाग से मिलान कीजिए, प्राप्त होने वाले भाग से मिलान कीजिए। नंबर एक है नारियल, तो नारियल देखिए फल से मिलान करेंगे। कपास कहाँ से मिलता है? बीज से। ऊन त्वचीय बाल से और जूट कहाँ से? तना से। नेक्स्ट ग्यारहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित सामग्रियों से बनने वाली चार उत्पाद के नाम लिखिए।
नंबर वन है रेशमी और बनारसी साड़ियाँ। नंबर टू पैराशूट बनते हैं। तीसरे बुलेट प्रूफ बुलेट प्रूफ कपड़े बनते हैं और ऑपरेशन के टाँके भी लगाए जाते हैं। देखिए, जूट से क्या बनता है? रस्सी, टाट, डलिया, बोरा। ऊन से स्वेटर, शॉल, कंबल, टोपी और कपास से सूती वस्त्र, चादर, तकिया एंड कागज़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंतु व पादप रेशों द्वारा निर्मित वस्त्र निर्माण की इकाई को निकाल कर दिए गए स्थान पर चिपकाइए। देखिए, जंतु, तो जंतु से क्या प्राप्त होता है? हमें ऊन प्राप्त होती है। यहाँ पर हमने ऊन के धागे निकाल कर चिपकाए हैं। और दूसरा है पादप। पादप से क्या है, यानी कि जो आप देखते हैं कि सूती वस्त्र किससे बनते हैं, तो ये सूती वस्त्र के तंतु हैं। इस तरीके से ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाता है।